तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और स्वागत के आपका एक विराण न्यू गलत सीन से भरे पड़े इंटन्स पब जी दों वाईल गेम टे वीडियो में ठीक है और इसमें यार ऐसे अजीब और गरीब सीन होंगे कि क्या ही बताऊं समोक मैं जजब भी होगा यहाँ पे कवर के पीछे भी नौक होंगे खेर जो भी होगा आपको देखने मिलेगा यार आप मुझे बताना की आपको क्या लगता है खेर फिलाल के लिए आपन जोर जा रखें और लूट के नाम पे सस्ती गने मिलती है तो वही चलाना चालू करता हूं मैं वैसे एक गंड धंकी है मेरे पे और जब जब ऐसी चीजे होती है यार तब तब मुझे लगता है मैं एक बॉट हूं हरा डैमेज दे रहा हूं दो तिन बंदे भगके गए दोनों को डैमेज दिया यार नो कोई भी नहीं हुआ खेर अंधा अरस करता हूं मैं टोप और आगे ये लोग यार वो जो उचलने वाली चीज है उसके मजे ले रहे थे पूरे हाना कंटेनरों में उचल रहे थे और अभी के लिए नोक पड़े हैं और आगे वाले बंदों को पेलने में मैं इतना मगन हो गया कि ये ही भूलिया यार अपने पीछे भी बंदे थे कैर इनको मैंने डैमेज दिया था एक की पेटी बना दी तो मैं यहाँ आगे रस करता हूं क्यूंकि यार दो बंदे नोक किये हैं क्या पता टैम पे पहुँच जाओं और पेटिया भी बना जाओं उनकी और यहाँ पे अंदर फूल केम्पिंग चल लिए ठीक है ये जो बगल वाला बंदा था जो साइड में खड़ा था भाई सोडगन लेके बैठा है क्यार इसको मैं गुस्ते नोक करता हूं मैं देखता हूं यार बगल में भी एक बंदा लेटा है मैं बोलता हूं भहिया बाहर बगलो क्यूंकि अगर बाहर भगता नहीं न मैं तो ये लोग नोक होके बाहर जाने नहीं देते यार मेरी पेटी ही जाती बाहर बहले ही मेरे पीछे 10 टीमेट हो, मैं नहीं बच पाता क्यार मैं टाइम पे बाहर निकलता हूँ, इन सब की पेटी बना दी ये सोकॉट ठिल चुकी है मेरे ख्याल से, लेकिन आगे और भी बंदे बैठे पड़े हैं और यहां मैं तयार हो रहा होता हूँ कि यार आगे से बंदे आएंगे मैं धेड़ पैड़ पेटी बनाऊँगा ठिक है मैं ठीपी पी लेके बैठा हूँ, नजाने कहां से पीछे से एक बोट आजाता है उसके चकर में ये बंदे रश भी नहीं करते, तो मैं ही गुच जाता हूँ इन पे और ये लोग भी बिल्कुल मेरी तरह डेट हैं बिल्कुल हना उसके मुग के सामने एक उसका टीमेट नो करता हूँ, लेकिन वो बंदा फिर भी लूट रहा होता है उपर और ये सुनके यार, जब भी मैं ये सुनता हूँ कि यार, लास्ट बंदा है, जल्दी चलो जोज टैप आजाता है, तो मैं उपर से जा रहा हूँ लेकिन रिवाइव अगे रहा हो जाते ये लोग और यसा सालों बाद ओर आए कि यार जोर्ज मैं दबा किये बंदे आए हरा दो सकॉड को शायद मैं ठिला चुका हूँ लेकिन पीछे और भी बंदे थे जो मुझे उपर चड़ने पे पेल रहे थे खेर मैं टैम पे नीचे आता हूँ इन दोनों बंदों को पेल देता हूँ और यहां पे हमारे भाई नेट खीचके बैठे हुते हैं देखो किसे ठिलाते हैं वो नेट से तो हमारे भाई नेट फेकते हैं और बंद को पेल देते हैं नेट से और लूट की लालच में भाई नोग भी हो जाते हैं हना भाई ने नेट करके बॉट को पेला सोचा यार कैसे ना लूटू मैं इसे बहुत मेहनत लगी है क्योंकि यार मेरे नेट से अगर बॉट भी ठिल जाए मेरे लिए बहुत बड़ी बात होती है तो भाई ने भी सूचाओ का यार आज तो लूट के ही आऊँगा मैं खेर बंदों ने नौक करके छोड़ दिया साइड में और अब वो उपर से रस कर रहे हैं समालना पड़ेगा और यार अभी मैं देखता हूँ मेरे पे अभी तक एक हेलमेट नहीं है ठीक है अभी भी ये सस्ती सफे टोपा बैन के मैं गूम रहा हूँ और एक हेटसोट एकेम का और मैं यही पे निपड़ जाऊँगा लेकिन पेल दिया जैसे तैसे और यहाँ पे इनके टीमेट्स के नाम पे कद्दू भी कोई नहीं होता हना तो यहाँ पे जोड़ खाली हो चुका होता है अगर इसके टीमेट्स थे भी तो देखो हमको भी पता है वो यहाँ पे कभी भी नहीं आने वाले मतलब जब यह बंदे जिन्दा थे और रस करने थे तब वो लोग नहीं आये तो यहाँ पेटी बनने के बाद मुझे नहीं लगता कोई आने वाला है खेर जो भी हो भाई लोग तयार हो जाओ क्योंकि आगे जाके गलत सीन चालू होंगे दीरे दीरे करके बढ़ता जाएका गलत सीन लेकिन उससे पहले हम धैट बैट बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तयार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एकस बैट जिसके मदद से आप कई सारे गेम्स खेल सकते हो इसमें और क्रिकेट फुटबॉल, बॉली बास्केट बॉल, कद्दू बॉल सब पह बैट लागा सकते हो और अपनी प्रेडिक्शन स्किल्स के तुरू पैसे अन कर सकते हो साथी साथ इसमें आपको 100% बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो कि आपको कमेंट सेक्शोन में मिल जाएगा तो आप यहाँ पे कई सारे मिनी गेंज भी खेल सकते हो और उसे भी पैसे अन कर सकते हो तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीज का सोक है तो आप इसे ट्राइ गर के देखो इसकी लिंक कमेंट सेक्शोन में होगी बिल्कुल टोप में अब उस बंदे को मैं हेड हूट दे देता हूँ लेकिन यार वो बंदा नो कोके नहीं देता और पूरी सकॉर्ड बैटी है यहाँ पे उस भाई की और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा होता है कि यार मेरी M4 मुझे दो का टैप दे रही है मतलब वो पानी के बगल से जो बंदा भग रहा था इतनी सारी गोली मारी भाई को लेकिन नो कोके नहीं दिया खेर एक नो किया है अब सोचता हो यार दूसरा भी नो कर दूँगा अब जिस बंदे ने मुझे नो किया उसको मैं च्छे गोली मारा हूँ हाँ मैं बिल्कुल डेट हूँ मैंने गिनाय जाके पीछे गोली च्छे गोली पड़ी थी उसके लेकिन यार च्छे एमफोर की गोली खाने के बाद भी बंदा नौक लिवा मतलब एक हेल्थ बाकी होगी बंदे की लेकिन भाई के पास थी कार 98 हाना मतलब सकोब भी हो गया और हम यहां पे लाल बिंतु पठकाए जा रहें बंदा एक गोली चलाता है और मुझे चुप करके यहां पे लिटा देता है बिल्कुल नौक हो जाता हूं मैं अब देखो फिर से वैसीन हो गये हैं हील के नाम पे कद्दू कुछ नहीं है और हेलमेट भाई पूछो मत ठीक है इस मैच में मेरे ख्याल से बस पांच मिनट प और आखिर कार जाके मैं किसी बंदे को नूक कर पाया हना मतलब यार ये लोग गेर के पेलने की पूरी कोसिस कर देते हैं एक पीछे से आ जाता है उसे मेरे टीमेट समाल लेता है एक दूर से कारदाइं टेट चटका रहा है और एक बगल वाले पेड़ में आ चुका होता है अब देखो जो भी बेंडेज बुंडेज जो भी बचा होता है जैसे तैसे मैं पेलता हूँ क्यूंकि हिल के नाम पे अपने पे कदू भी नहीं होता उसके उपर से हेलमेट भी नहीं है मतलब एक गोली लगनी है और मैं खलास अब यहां पे हमारे भाई भी बोटो वाली हरकते कर रहे हैं हना भाई के तैयार डेमेज दिया मैंने उसे बहुत अब देखो डेमेज से क्या उखड़ेगा मेरे समझ के पार है लेकिन मुझे इतना बता है कि अपनी टीम में अब दो ऐसे बंदे हैं जिन पे हेलमेट के ना अब देखो दो चीज होंगी या तो दोनों सकॉर्ड मिलके हमारी बेटी बना देंगी या तो हम जैसे तैसे करके पेल देंगे और बचके निकल लेंगे यहां से और एक बंदे को नो करके ना पूरी जान में जाना जाती है जो स्टॉप लेवल पे पहुंचाता है तो वह बोलता हूँ भया कदू नहीं रुकना अंधा रस करो जो भी होगा देखा जाएगा बस रस कर दो इन पे और यहां पे हम जंगलियों की तरह रस्त तो कर गये हैं लेकिन यार हम किसको पेल ले हैं हमें कदू भी नहीं पता क्या मैं उन बंदों को पेल लाओ जो पहले से आ थे या जो थर्ड़ पाटी करे हैं उन्हें पेल रहा हूँ खैर ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे नहीं तो यार गलत सीन हो जाएंगे अब यार यहां पे पबजी मुबाईल गेम ने मेरा मजाग बना के रख रखा है ठीक है सिर्फ मेरा मजाग बना रखा है आधे गेम में मेरे पास हेलमेट नहीं है आधा गेम बीच चुका है हेलमेट नहीं है अबी भी ठीक है दूसरी बात हील के नाम पे कद्दू कुछ नहीं था गोली भी खतम हो गई थी यहाँ पे अंधा रस करके मेहनत करके एक सकोट ठिलाते हैं कौन जी सकोट ठिलाई हमें कद्दू नहीं पता बस बंदे पेल दिया है मैं बोलता हूँ ठीक यार मिल्कुल मजा टैप आ गया आखिर कार में लूटूँगा कुछ मेरे पे भी हेलमेट होगा साही जाएगी जिन्दगी उतरे में ही भाईया अपने ठीक ऊपर लाल जोन बनता है और सिर्फ मेरे पे फटता है ठीक है यहाँ पे तीन तीन बंदे ब करके मर जाना यार दर्द होता है भाई दिल पे दर्द होता है अब देखो मैं नहीं जानता यहाँ पे किस की नहीं पता वो है की नहीं लेकिन उससे अपनी फाइट होगी तो आप लोग देखना और आप लोग खुद मुझे कमेंट में बताना मैं कुछ नहीं बोलूंगा जो भी बोलोगे आप लोग बोलोगे आपको क्या लगता है वो बताना ठीक है गलत सीन होंगे आगे जाके लेकि तो देखो पंगा तो ले नहीं था तो मैं निकल पढ़ता हूँ वहाँ पर जुड़ जाता हूं बिल्कुली अब देखो यह जगा भी कुछ खास है यहाँ पर बंदों से ज्यादा आपको जाड़िया देखने को मिलेंगी एक टेम के लिए अगर उन सामने वाली जाड़ियों पे खड़े होगे न अब अपने आपको नहीं देख पाओगे और देखो मजाक नहीं कर रहा यहां पे मुझे सिर्फ एक जलग दिखी थी बंदेगी उसके बाद जो भी किया है मैंने अंधी भाइरिंग पे किया है ठीक है मैंने बोला यहीं कई था बंदा गोल या पेल दो जैसे तैसे करके वो नौक हो गया और उसका टीमेट कवर फायर भी तगड़ा दे रहा है बिलकुल अब देखो अगर आप मैप में देखोगे तो पीछे से गोली की आवाज आ रही थी हरना पीछे से कोई AWM पटका रहा होता है और वो कोन होता है आगे पता चलेगा आपको क्यार मैं पीछे देखता हूँ बोलता हूँ ठीक यार क्या पटकाएंगी काफी दूर कड़ें यह लोग मैं आगे वाले बंदे पर रस करने भीड़ जाता हूँ हरना और नोक हो आए तो यार रिवाइब भी होगा लेकिन अपन फिर भी रस करेगा और इसी चक्कर में गलत सीन हो जाते हैं अब देखो जिन बंदों पर मैंने रस किया वो नहीं पेल पाए मुझे लेकिन पीछे से जो AWM पटका रहा था यार पेल के रख देता है तो यहां पे मैं नोक होता हूँ लेकिन रिवाइब अगेरा मिल जाता है अच्छा वह कवर में आ गया नहीं तो वह रुक नहीं रहा था बिल्कुल भी तो आओ जर्हा इस गलत सिन को इस स्लो मूशन में देखते हैं मैं पीक करता हूँ ठीक है जैसे तैसे करके मैं हेड्सोर फिलता हूं उसे मै कवर में वापिस आ चुका हूँ मेरी मुंडी अंदर उचुकी अभी पीक करके ठीक है कवर में थोड़ा और कवर में जाने के बाद तुम्हारा भाई नोक हो जाता है अब देखो यह पब जी है हाना यहाँ पे कुछ भी होता रहता है कवर में जाके भी नोक होते हैं तो इसलिए मैं कुछ बोल नहीं सकता यहाँ पे मैं 100% सोर नहीं हूं कि सीन क्या च अब देखो यहां पेवी मैं कद्दू कुछ नहीं बोलूँगा आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट में जरूरू बताना क्या सामने वाला बंदा जो आपको लगता है प्लीस कमेंट में बताना मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ क्या देखो पपजी एक ऐसा गेमें जिसमें कुछ भी सीन हो जाते तो हां कवर में आके भी कई बार नोक होते हैं और हमारे भाई समोक के बीच ओ बीच पेटी लूटने गए थे और सीधा हैट सोट क्या पता बढ़िया किसमत चली हूँ क्या पता महंगा सनाई पर हूँ आपको जो भी लगता है यार कमेंट में ज़रूर बताना अब देखो ये पूरे के पूरे चार बंदे गाड़ी लेके अपने सामने वाले घर पे आ जाते हैं हरा दूर से सनाई पिंग करके हमें 5-6 बार नोक कर दिया अब बिल्कुल कलोज रेंज में आ चुके हैं ये ठीक है तो यहाँ पे देखना है कि भाई सीन क्या हो गए आपे और देखो हम बस एक ही चीज का इंतेजार कर रहे हैं आगे रस करने के लिए वो है उस बंदे को नोक करना जो खतरनाक सनाई पिंग कर रहा है क्योंकि देखो उसको नोक कर दिया तो शायद बाकियों को पेल पाएं क्योंकि यार बाकी बंदे कुछ कर नहीं रहे हैं जादा वही धिलाए जा रहा है तो उसे नोक करना पड़ेगा सबसे पहले और यहाँ पे हमारे भाई कतई अपनी महंगी सनाई पिंग से उस AWM वाले बंदे को नोक कर देते हैं तो देखो एक बंदे की मैं पेटी बना चुका हूँ AWM वाला बंदा जो जहर ही पेल रहा है हमें उसको नोक कर दिया है तो अपनी पूरी टीम फुल जो उसमें आ जाती है और अपन लोग फुल रस कर रहे होते हैं मेरे को छोड़के मैं यहाँ टाइम पास कर रहा हूँ नेट से हाना खेर कोई नी वो रिवाइव हो चुका है तो सही है यार जादा मजा आएगा जादे पंगे होंगे देखो क्या सीन होते हैं यहाँ पे और यहाँ पे फिर से मैं बोट वाली हरकते करने लगता हूँ सिर्फ डैमेज दे पा रहा हूँ बंदों को और हमारे ये भाई स्नाइपिंग के साथ साथ यार गन भी जहर चला रहे होते हैं ठीक है मैं थोड़ा से दिखता हूँ भाई सीधा हैट सोट देते हैं मैं बोलता हूँ यहाँ से कटलो साइड पे जाता हूँ मैं लेकिन हमारे भाई उसकी फायर पे आ जाते हैं ठीक है बंदा नव को जाता है मेरी आधी हैल तो पिए, मैं बोलता हूं अभी नहीं तो आधी हıld कर दो इस पे, तो मैं एका धेट सॉट पहलता हूं, सीधा सर पहलता हूं, और बंदे की तब तक गुली चलाता हूं, जब तक पेटी ने बन जाए, तो यहां पर अपना यार व और यहां पे हमारे पास रुकने की कोई वजाई बाखी नहीं है हना तीन बंदों की हम पेटी बना चुके इनके आगरी बंदा चट के उपर बैठा है तो यह रस करना पड़ेगा अब रुकने का कोई सीन ही नहीं होता और जोन भी आ रहा है और जोन सही में पहुत गलत सीन कर देगा अब देखो यार इन चारों बंदों की पेटी बना दी लेकिन जोन हमारी पेटी बनाने को आ गया है हाना मैं फिर भी लूट रहा था है यार बैट की लेकिन भग लेता हूँ मैं भी ज्यादा डेट होना भी यार गलत सीन हो जाते कभी कभी और जोन काफी छोटा हो चुका है यानि की डेमेज डबा डबा की होगा और भाई लोग मुझे कमेंट में जरूर जरूर 100% बताना की आपको क्या लगता है क्या वो बंदा खतरनाक प्लेयर था कि टोप प्लेयर था या वो गलत सीन करके खेला था हाना आप मुझे बताना मैं कुछी नहीं बोल रहा हूं क्योंकि मुझे सही में कनफोर्म नहीं हो रहा है कि सीन क्या चल ला है आप मुझे बताना और ये गलत सीन भी देखो अब देखो खतरनाक बंदो को पेलने के बाद चार चार बंदो को पेलने के बाद ऐसे बंदे जो भाईया समोक में अज़स करके पेलने हैं उन्हें पेलने के बाद जोन से आप ठिल जाओ कितना दुख होगा हाना वो भी अपनी मुर्खता की वज़ा से यहाँ पे हमारे भाई नजाने क्यों गाड़ी के साथ मस्ती कर रहे हैं यह नहीं कि यार भगलू तेस्टेज भगलू जोन में पहुंचाऊंगा नहीं भाई भाई को गाड़ी पे याना है तो भाई गाड़ी में बैठते फरस्टेड के नाम पे कद्दू कुष्णिता साइद और इसी चक्कर में पेटी बन जाती है और देखो जोन भी बहुत गलत अब देखो सारी चीजों का दुख अलग होता है और घर के अंदर होके भी ठिल जाना ठीक है घर के अंदर अपना टीमेट होते वे भी ठिल जाना उसका दुख अलग जगा पे होता है ठीक है हर चीज में दर्द होता है लेकिन यार इस चीज में भाई रोना आ जाता है सोचो घर के अंदर बैठे हो नौक होते हो बोलते हो कोई नियार मेरा दोस्त यहीं पे है मुझे रिवाइफ बिल्कुल हलवे की तरह मिलेगा मजा के है रिवाइफ देना और उतने में ही आपकी अचानक से पेटी बन जाए सोचो क्या दर्द होता होगा अब देखो सामने इसका टीमेट बैठा है और इसे मैं बेकूप बनाने की कुशिस करता हूँ और बाई को पीक करने के लिए मैं उकसा टेप देता हूँ हना मतलब यार मैं भी खड़ा हो देखके बाई की नहीं कर रहा है मैं बोलताओ जार Um जना कुदा फांदी करताओ, क्या पता बंदा फीख दे तो मैं गण हटाताओ, कूदताओ, बंदा पीक करता है मैं भी पीक करताओ और, भाई की बटी बन जाती है आप देखो, इस पीर्एंगी ऐगर वो पीक के साथ प्रीफायर देता तो शायद में ठील जाता लेकिन किस्मत सहीती बज गए और उपर ये जो अस्पताल है पता नहीं क्या है यहाँ पे भी बंदे बैठे हैं और ये बेचारे लोग यार जोन में जाने की तयारी करीर होते हैं कि मैं एक बंदे की पेटी बना देता हूं और दूसरा बंदा भी बुरी तरह फस चुका है अब यहाँ पे भले मेरे टीमेट हस रहे हना दाथ फाड़ के हस रहे लेकिन यार मुझे रोना आ रहा हुता है इस टेम पे मतलब उपर से कुदा डेमेज दिया बंदा नीचे गिर के ठुक जाता है गिर के ठील जाता है हना बिलकुल नौक पढ़ता है मैं बोलता हूँ कोई नी यार मैं पेटी बनाऊँगा इसकी लेकिन वो बंदा भी बहुच अलाक होता है वो बोलता है यार मैं इसे किल लेने नी दूँगा और वो कवर में जाके जोन से ठील जाता है और अगर ये बंदा भी बच के कवर में चला जाता ना भाई मेरा विश्वास हट जाता इस गेम से तो देखो अभी गिने चुने 5-6 बंदे बाकी है जो की आगे की साइडी है और यहाँ पे अब मुझे बस एक ही चीची होती है ठीक है भले ही मुझे किल भी न मिले मुझे बस इतना ची होता है कि यार एक बार के लिए जिंदगी में एक बार के लिए ढंक से जून साथ दे अपने उपर बन जाए अपने उपर भी ना बने तो उनकी उपर ना बने कहीं कोने में जाके बन जाए लेकिन यार अपने साथ गलत ही सीन होते तो हाँ यहाँ पे भी गलत ही सीन होंगे अब देखो आगे फाइट फूइट चलिए तो मैं नेड नूट कर देता हूं और ने यह मेरे नेड अंदर नहीं गए लेकिन यार दूसरा बंदा अंदर गुज जाता है घर के हाना तो देखो अब चार बंदे बाकी हैं और चारो के चारो एक ही टीम के होते हैं और हमारे आगे ही बैठे पड़े हैं सारे और यहां पर मैं देखता हूँ यार मेरे पर AWM भी पड़ी है तो क्यों ना किसी को हेट्सोट पिल दिया जाए हाँ गलती से अब देखो यहां एक बंदे को मैं गलती से हेट्सोट पिलता हूँ हाना लेकिन वो ठिलता नहीं है नो को हैं भाई तो इससे मुझे और भी साफ हो जाता है कि यार चार बंदे बैठे पड़ें आगे तो देखो अब जून की तरफ देखते हैं क्या चल्ला है ठीक है जून अपने पर नहीं बनाए आगे चार बंदे बैठे पड़ें बीच मे कर ले लोगो में कि अब देखो चारो के चारो बंदो को पताए कि हम दोनों यहां पर बैठे पड़ें ठीक है उन्होंने नेड कर लिया उन्होंने गोली चला ली अब पता निए क्या ही करना बाकिए अब देखो जब जांदा परिसानी में नहीं होता मुझे लगता है कि जोन लेफ्ट में कहीं पे बनाए हाना उन पे भी होगा थोड़ा सा अपने पे भी होगा तो यहाँ पे मेरे टीमेड बोलते भाई नसे से उत्रो क्या कर रहे हो जोन तुम पे कद्दू भी नहीं है और वो लोग पे वो दिवार का कवर है घरों का कवर है और यार अपने पे तो समोग भी खतम हो चुके है अब यार यहाँ पे मैं क्या ही बहाना दू ये तो मेरे समझ के भी पार है हरा मैं क्या सोज़ाँ था जब मैं गेम खिल रहा था मैं आपको बताता हूँ तो देखो मैंने समोक किया होता है पेड़ पे जाता हूँ मैं मुझे लगता है यार पेड़ तो होगा जोन में पेड़ भी जोन में नहीं होता बिलकुल क्या ही कर सकते हैं तो मुझे लगता है ठीक यार थोड़ा जोन बैटने दो तब आगे रस करेंगे मैं समोक पे हूँ मै सेफ हो समोक में लेकिन यार वो लोग अपनी सारी की सारी गोली एक बंदा में पेल चुका होता उनका तीन के तीन बंदे सारी गोली समोक में पेल देते हैं और समोक में ये अपनी पेटी बन जाती है बस यहाँ पर सोचो एक आधा सेंटीमीटर ठीक है आधा सेंटीमीटर भी जोन अपना साथ दे देता यार शायद कुछ उखाड़ पाता मैं लेकिन कोई यार देखो 26 किल हो गए तो हाँ किल और केडी बच गई जादा दिक्कत नहीं है और उन बंदों को पेला जो खतरनाग जहर सनाइपिंग कर रहे थे तो यार अपना सतना सफल हो जाता है तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए यहाँ पर मैं क्या ऐसा कर सकता था कि मैं बच पाता तो देखो यहाँ पर मैं महेंगे नेड कर सकता था लेकिन यार नेड ससते हैं तो क्या ही कर सकते हैं दूसरी चीज यह थी कि अगर मैं नहीं रुकता समूक में आगे भगता और गोली चलाता तो शायद कुछ हो जाता लेकिन फिर से यार तीन तीन बंदे बैठे पड़े हैं हलवा नहीं चला यहाँ पर तो आपको क्या लगता है मैं क्या करता तो जीतता है यार मुझे कमेंट में जरूर बताना ख्यार उन खतरनाख बंदों को पेल दो बिल्कूली तो बाज मैं लो गयार आज की विडियो में इतने ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए आपको क्या लगता है वो बंदा हैकर था या खतरदाक पिलेयर था मुझे कमेंट में जरूर बताना कल मिलते है भाई लो गयार बाई बाई